नहीं रहे शारुख खान को स्टार बनाने वाले फिल्मेकर लेक टंडन शारुख खान को उनकी जिंदिगी का पहला ब्रेक देने वाले डिरेक्टर लेक टंडन ने 15 अक्टूबर को शाम करी 5 पढ़कर 48 बजे मुंबई में अंतिम सांस ली वो 88 साल के थे आपको बता दे कि यह 1988 में लेक ने सबसे पहले सीरियल दिल दर्या के लिए शारुख खान को साइन किया थे लेकिन किसी वज़ा से शूटिंग में देरी हुई और फॉजी पहले टेली कास्ट हो गया यही वज़ा है कि फॉजी को शारुख का डेब्यू टीवी शो माना जाता इतना ही नहीं लेक टंडन ने साल 2000 के बाद फिल्मों में आक्टिंग भी की उन्होंने शारुख खान के साथ सुधेश और चिन्नई एक्सप्रेस और आमिर के साथ रंगे बसंदी जैसे फिल्मों में काम किया था ज्यादातर फिल्मों में वो ग्रांट फादर का रोल ही करत सोमवार को सुबा 10 बजे से उनके रेजिडेंस 7 फ्लोर लेक सुपीरियर लेक होम्स पवई में उनके पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा दुपेर 12 बजे हिंदू शमशान भूमी टेगोर नगर विक्रॉली में उनका अंतिम संसकार किया जाएगा लेक की प्रियर मीट 17 अक्टूबर को दुपेर 12 से एक बजे की बीच हीरा नंदानी हस्पताल पवई के पीछे गुरद्वारा पंजाबी सवा हरियोम नगर में होगा लेक की फैमली मेंबस की ओर से यहां लंगर भी रखा जाएगा लेक टंडन ने बतौर डिरेक्टर, प्रोफेसर, अमरापाली, जुक गया असमान और दो राहें जैसी यादगार फिल्में दी लेक टंडन का फिल्म इंडस्ट्री में एक बहतरीन योगदान रहा है वो ताउम्र सब के दिलों में जिन्ना रहेंगे May God Bless His Soul